हेलो दोस्तो स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एमसी की कोशन सब पर आज हम आपके लिए वीडियो में जो टॉपिक लेकर आए हैं वह जनरल अवेर्नेस रिविजन का पार्ट 26 बाकी के जो 25 पार्ट्स हैं आप वह प्लिलिस में जाकर चैक कर सकते हैं तो अगर आप किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो और ये सीरीज आपके लिए इंपोर्टन रहने वाली है तो चले स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट कोशन से फर्स्ट कोशन है आपका करेक्ट आंसर है चलिए नेक्स्ट कोशन देखते है नेक्स्ट है इन दे वल्ड आर्चरी यूथ चैंपियंशिप 2021 हेल्ड इन रॉक्लो पोलंड इंडियन वोमन टीम डिपीडिट विच कंट्री सीम तो विन गोल्ड मेडल आपका करेक्ट आंसर है C. तर्की चलिए नेक्स्ट कोशन देखते है नेक्स्ट है वो हैस वोन फ्रेंच ओपन टैनिस टाइटल 2021 आपका करेक्ट आंसर है C. नुवाक जोकोविक चलिए नेक्स्ट कोशन वो हैस बिन अपोइंटिट बाई IAMAI आपका करेक्ट आंसर है D. रशिया चलिए नेक्स्ट कोशन हैदरबाज इस लोकेटिद ओन बैंक्स ओफ विच रिवर आपका करेक्ट आंसर है C. सॉरी B. मूसी चलिए नेक्स्ट कोशन देखते है धोला वीरा अहरपन एरा मेट्रोपॉलिस इन विच स्टेट हैस बिन इंस्क्राइब ओन दा युनेस्को व्ल्ड हेरिटेज लिस्ट आपका करेक्ट आंसर है A. गुजरात चलिए नेक्स्ट कोशन The International Air Transport Association IATA collaborated with which of the following to facilitate international trade particularly e-commerce आपका करेक्ट आंसर है C. United Nation Conference on Trade and Development चलिए नेक्स्ट कोशन देखते है Next है which public sector bank has stopped in terms of loan and deposit growth in financial year 2022-21 आपका करेक्ट आंसर है A. Bank of Maharashtra चलिए नेक्स्ट कोशन देखते है which of the following tools is used by RBI for selective credit control and इसका करेक्ट आंसर है C. It assigns higher risk weighted to certain kinds of loans चलिए नेक्स्ट कोशन Who has been named Prime Minister of the Central African Republic C. A. R and आपका करेक्ट आंसर है A. Felix Maulua चलिए नेक्स्ट कोशन देखते है which day is declared as National Mathematics Day आपका करेक्ट आंसर है B. December 22 चलिए नेक्स्ट कोशन Dash is a way of raising debt or equity from multiple investors via an internet based platform and आपका करेक्ट आंसर है B. Crowd Funding चलिए नेक्स्ट कोशन नजीब मिकाती has been elected as the Prime Minister of which country आपका करेक्ट आंसर है A. Lebanon Lebanon से related कुछ important point देख लेते हैं Lebanon की जो capital है वो है आपकी Beirut और जो महा की currency है वो है आपकी Lebanese Pound चलिए नेक्स्ट कोशन नेक्स्ट है और आज का लास्ट कोशन है who has extended risk-based internal audit system to HFCs आपका correct answer है B. RBI that is Reserve Bank of India RBI इस related point देख लेते हैं इसकी जो foundation हुई थी वो ही थी आपकी 1st April 1935 और जो इसके present cover नहीं है इस समय वो है आपके शक्ति कांता दास तो चलिए दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई तो like और share जरूर करें और अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe जरूर करें आप हमारे टेलिग्राम और इस्टाग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं जिसका link description में दिया गया है टेलिग्राम चैनल से जुड़कर अब हमसे free PDF ebooks पा सकते हैं और बाकी ebooks का जो store है उसका भी link description में दिया गया है आप जाके check कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों मिलते हैं मगली वीडियो में तब तक अपने त्यारी करते रहिए wish you all the best thank you